नमस्कार मैं हूँ सलामत अलिया और स्वागत है आप सभी का समय राष्ट न्यूज में समय राष्ट न्यूज में मुंबई और साथ इसाथ देश भर की ताजा तरीन अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एक शायर का शेर है मैकेला ही चलाता जानी में वन्जिल लोग आते गए कारवा बनता गया इस पर आपके सवाल का इस पर जवाब इतना ही है और दूसरा यह है कि इस पर में एक मौदू वक्त पर मैं इसका जवाब दूँगा आपको तफसील से बताओंगा थोड़ा सही वक्त पर मीडिया रिपोर्ट से हैं कि अबास सब्सक्राइब के साथ चाहिना करेंगे इस पर आपके मैं किसी का तर्जमान नहीं हूँ वो खाबिल लोग है वो अब इस सवाल का जवाब दे सकते हैं तो सब आपके साम में हर चीज है तो इस सवाल करना ये बेमाने है आप तो देख चुके हैं सब जहां तक मुझे कुछ कहना इस बारे में मैं एक अप्रॉप्राइट टाइम पर सो बताओंगा प्राइमरेंग्रमोदी ने आज वाक्टिन लिया है पहला वाक्टिन आज आज बूले आज बूले उस पे आपको क्या खेना है देखिए देश में सबको कोरोना वाइरस से बचने के लिए वैक्सिन लेना जुरूरी है और चाहे वो कोवी शील्ड हो या कोवी वैक्सिन हो परदान मंत्री ने लिया और लेकर देश को ये बताया कि सबको वैक्सिन लेना है मेरा मोड़ी सरकार से एक सवाल है कि जर्मनी में जर्मनी की सरकार ने ये कहा है कि जो कोवी शील्ड है जिसको आक्सफर्ड एस्टराजनेका बनाती है और जिसका एक्तियार उन्हों ने यहां पर सीरम को दिया है तो जर्मनी में और उनका जो पबलिश डेटा है वैक्सिन साइट पर एस्टराजनेका का वह कहता है कि वो वैक्सिन 18 से 64 यर्ज के लोगों के लिए अच्छा है 64 के ओपर जो लोगों के लिए उतना एफेक्टिव नहीं है तो हम मोड़ी सरकार से पुछना चाते हैं क्या ये बात सच है कि एस्टराजनेका का जो कोवी शील्ड वैक्सीन है जर्मन सरकार ये कह रही है कि एटीन और सिक्स्टी फॉर येर्स के लिए अच्छा है उसके उपर के लोगों के लिए अफेक्टिव नहीं है और आज इतिफा पढ़ेगा ये वैक्सीन लेना पढ़ेगा मगर सरकार समय उस बात का मुतालबा करते हैं क्यारा इसका ये तो कंफूंजन है इस बड़ो जुर आ इसको इस कंफूंजन को दूर कर दे अब आव वैक्सीन तो लेना है और मैं उम्मीद करता हूँ के हर गरीब अवां तक ये वैक्सीन सरकार उनको पहुंचाएगी और क्यूंकि आज भी लोगों की मौत हो रही है जनता परेशान है खास तोर से भारत के तीन चार स्टेट्स में फिर से तोड़ा केसल बड़े हैं इस पर मुझे इतना ही कहने है सब्सक्राइब क्या अब जो मौझूदा अभी अधिया कर रहा है आपकर गया घुश्यक्ष परिलाने दोर से अपधिर नहीं होता हूं और हमेशा मैं उम्मीद रखता हूं अल्ला से और एक पाजिटिव लग रखना चाहिए नाउमीद ही क्यों होना चाहिए नाउमीद होने की जुरत ही नहीं है उम्मीद पर दुनिया खाये में ऊशिश करते रहेंगे ऐसा कोई बात ही नहीं है अश करह सो अभे नहीं है अभी नहीं क्या बूल कर दीक feels calm के फूरे अप्सकिंकानी नहीं सब्सक्राइब क्या विसलिए ब्लाष नाया विद्धी नहीं को ने ने क्या बोले यांड कोई पार्टी में और उनके फिर्जा दर्टवास नहीं पुलीघ या इस तो टी एमसी के है तो हां से दिख भूलीगे ना कि अरे कि दिश्विच का कहा है बाई कोई डिश्विच नहीं है कोई बाती नहीं इस बारे सही वखत पर बोलूगा तफसील बताऊंगा पुरी अरे नाराज क्या है देखिए हम गुजराद गए गुजरात में हम सिर्फ मेहनत कि वहाँ पर हमारे साथ कॉर्पेटर बाद में जीते हैं अब हमको उम्मीद है कि इन्शाललह ताला भरूच से गोद्रा से मुडासा से भी हमारे कैंडेट्स कामियाब होंगे हमारा काम चल रहा है आगे बढ़ेंगे अब आज हम मीटिंग लेने वाले हैं राजिस्तान के बारे में राजिस्तान में पार्टी को इस्टाबलिश करने का वह भी करेंगे बात करेंगे उतर परदेश के चुनाओ के लिए हम महिनत कर रहे हैं मैं चौदा इस महीने में उत्रोला जाओंगा मैं राजबर सहाब शूपाल सहाब से मेरी बाचीत होने वाली है यह हमारा काम चल रहा है रुकने आला काम क्या है हम हम गुलबरगा में हम अपने के एक एसम्बली कैंड़ेट का इल्यास बागवान साफ का अनाउंस्मेंट कर चुके हैं हमारा काम चल रहा है चौतर बिलकुल जाएंगे आप पिकर मत करिए बताएंगे आपको तफसील से बंगाल के अपर आपको बताएंगे आपके दोस्त को अरे भाई मेरा तो कोई दोस्ती नहीं है मैं तो लैला हूं बहुत चाने वाले हैं अब आप खांब खां यह ऐको हमारा दोस्त बना देते हैं या आपको बड़ी आप एक बुरी आदत है आपको के दोस्त बनाने की अब दुश्मन भी कभी बना दीजिए नहीं मालूख सब्सक्राइब जल से जल एक सही वक्त पर तफ्सील आपको बताएंगे तो अरे आप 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 आपको जो समझना आप समझ लो मेरे जो समझने हो निमाग में बता हूँ आपको बाइब मैं के लाई चला था जानी पे मंदल लोग आते गए कारवा बनता गया कोई जोब आरा थे टॉ किला रहा हिं पर आपक्ना था जौक किला निकला है आप अ सब्सक्राइब बराबर बढर बताएंगे आप 그게 यंदली में बटो मैं बट सिर्ट मोदी पर क繼ए ने खौन कि वितलिंगे जो ने लेंगे है चुछ है उटभी G Aurr क्यों नहीं लेंगे समय तो सबसक है मैं तो पहले से कह रहा हूं कि यह वैक्सीन को आप वो कर दो सरकार को देना चाहिए मैं यह कह रहा हूं कि वो वैक्सीन हर एक को लेना है जिसका स्टेश त्री के पूरे ट्राइल्स हो चुके हैं और यह वैक्सीन जुरूरी हम हम तमाम के लिए अपनी जान को बचाने के लिए और खास तोर से जो एल्डरली स्टेट्समन है ओवर सिस्टी फाइव यर्स जिसको हम उर्दों में कहते हैं हमारे बुजरूग उन बुजरूगों की जान बचाना जुरूरी है क्योंकि एज के लिहाज से को मॉर्विडिटी हो जबती है उनको एज के लिहाज से उनको यह वाइरस उन पे टाक कर सकता है तो उन पे खत्रा है तो जितने बुजरूग है 55 साल के उपर के पहले उनको लेना चाहिए और अच्छी चीज़ है बिलकुल लेना चाहिए उसको मैं कहा कर रहा हूं मैं तो बोरो ना बुजूर्दू में जो जो जईफ लोग होते हैं उनको बुजरुक कहते हैं तो बुजरुग लोगों को लेना जुरूरी है बहुत जुरूरी है बुजरुगों को इम्मुनिटी लेवल कम होता है ना उनका बलके पूरे देश की 137 को जनता को जिसमें अगर 18 साथ से कौम और वालो निकाल देंगे तो उन सब को दिलना पड़ेगा दिलना पड़ेगा ब कि इंग्लिश मीडिया के टाइम्स ओफ इंडिया के रिपोर्ट है आप ही का सिस्टर और जिसके लिए आप काम करते हैं जिससे आपको तनखा मिलती है उन्होंने अखबार में एक बॉक्स आइटम बनाकर न्यूस डाली है अब मैं तो एक्सपर्ट नहीं हूं उसमें अंग कि इंग्स अजर्मे इन पलाइब करते हैं लूच तो एंग्स आस्टार जनकर नाप श्को वार neख इंग्स एंग के बुए आप काम क्यू स्टर इंगर यंग्स अवे बिदिस स्ट्र आपको तो एक्समें उस्टर यंग्स ओक अवाल आटे इंग्स आपशल एप इंग्स ड recommended that the AstraZeneca vaccine be given only to people age 18 to 64 यह आप लोग क्या रिये कर रहे हैं अब आप मेरे को क्यों इन्जाम लगा रहे हैं आप भी प्रटिसेस करें उसको दालके मैं इसे भी पूछना चाह रहा हूं कि पधान मंत्री भी आज भारत बायाटेक का वह वैक्सीन लिये हैं तो सरकार को भाक क्लारिफाइ करदी जिस वैक्सीन तो सबको लेना है जान बचाने का इसमें कोई मैं तो सबको बोलूँगा कि प्लीज वैक्सीन लीजी और खास और से जो 65 साल के उपर के जो हमारे बजरुग है उन्स सब को लिना पहले है सब को जाके लिने का और उसके बाद जो है मैं तो परदानमंत्री से अपील करूँगा कि परदानमंत्री से मेरी गुजारिश है कि जितने मीडिया के लोग खास तोर से जो कैमरामेन है जो फील्ड के रिपोर्टर्स है मेरी परदान मंत्री से गुजारिश है के एक स्पेशल ड्राइफ करा कर पहले इन लोगों को दिलाई आप क्यूंकि जितने कैमरामेन है जितने जनरलिस्ट है वो कम उमर के हैं कोई 40 साल का है को 35 साल का है तो परद अब लेट कोई करने के लिए चल रहा है यह चल सकता है ऐसा लगता है दिवारी साब आप टी-एम-सी के लोगों से टच में है तेमिल नाडू में हम बराबर एलेक्शन लडएंगे पांच साल पहले भी हम एलेक्शन लडए थे और वानियमबाडी से और एक और एक दो तीन जगह से हम वर्खावला किये थे वानियमबाडी में टेमिल नाडू हमारा यूनिट काम कर रहा है इन्शाला डेफिनेटली टेमिल नाडू में हम एलेक्शन लडएंगे हमारे लोग महां पर काम भी कर रहे हैं एलेक्शन लडएंगे टेमिल नाडू में हाँ क्योंने जाएंगे अरे बराबर जाएंगे आपको बताओ ना तिवारे साब में आप से कंसर्ट कर लेंगे क्योंकि आप आफर लाएंगे टीम सी से बात कर लेंगे हाँ कल के कल के तो पार्टी फॉर्मेशन डे है और इन्शालला आप लो तश्यूब लाईए और हमारी पार्टी अपना एक सियासी सफर जिसका आगाज 1957 में महरूम फकर मिल्लत अले रह्मा और उनके सातियों ने किया था आज अलहमदलिल्ला मंदले से एक ताखत और मौफ़ रखती है और जो हमारे बजर्गों ने जो खुर्बानिया दी जो पून पसीना बहाया जेल की सोहबते और मसाइब और मुश्किलात का सामना किया आज उन्हीं की खुर्बानिया और महनत की वज़े से आज मंजले से इस मुकाम को पहुंची है तो यकीना हम न तमाम हमारे मरूम खायदीन को हमारे जो सिम्मेदारान जो अज़ दुनिया में इन सब को खराज यवीदत पेश करेंगे उनको याद करेंगे ताकि उन तमाम लोगों की महनत खुर्बानी और उनके जो जो मीड़ें थी हम उसको बुरा कर सके और उसका तरीख अए की है कि हम लोग और जदा महनत करें इखलास पैदा करें और मझलिस के पैगाम को अवाम तक ले कर जाएं और खास तोर से गरीब अवाम के दर्मियान में रहे कर उनके इंसाफ का उनके फोख का मतालबा करें और उस पर अमल भी करें तो कल इंशालला ताला दारुसलाम में सुबा साड़े दस बजे पहले पर्चम कशाई होगी और पर्चम कशाई के बाद एक जलसा होगा अरी हमारी पाटी के लिए कल का दिन एक दो मार्च एक बड़ा एहम और तारीखी दिन है और हम तमाम मजलिस के जिम्मदारों के लिए एक फखर का दिन भी है और एकिनन तमाम मजलिस के जिम्मदारान मुहिबान मजलिस कल दारुसलाम में जमा होंगे और हम अपने जमाद के पैगाम को और जमाद की मेहनत और जिस सजू पर सिखर भी करें तो इस पर कोई बातचीत नहीं हूँ पार्टी में हमको बैटके बात करना है एक लाया मलता है करके आपको बताइए